इंग्लैंड के खिलाफ 33 रनों से जीती ऑस्ट्रेलिया, दो सौ तिरपन रनों पर ही ऑल आउट हुई इंग्लैंड। नई दिल्ली। वर्ल्ड कप 2023 में इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया दोनों टीमों के बीच सातवां मुकाबला खेला गया। पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को 21 रनों से हराया। पाकिस्तान की इस जीत के हीरो रहे फखर जमान। फखर जमान ने सिर्फ इक्यासी गेंदों में 126 रनों की ऐतिहासिक पारी खेली। फखर जमान की तूफानी पारी के आगे न्यूजीलैंड का विशाल स्कोर बौना लग रहा था। अमेरिकी सेना द्वारा अंतरमहाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल मिन्यूटमैन तीन मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है, जो अमेरिकी परमाणु अवरोध में 60 वर्षों की निरंतर प्रगति को प्रदर्शित करती है। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बेंगलुरु में इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो 2023 का उद्घाटन किया है। 2 नवंबर 2023 को माननीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने बेंगलुरु, कर्नाटक में तीन दिवसीय इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो का उद्घाटन किया। ये शो का छठा संस्करण है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली के प्रगति मैदान स्थित भारत मंडपम में mega food event world food India 2023 के दूसरे संस्करण का उद्घाटन किया। उन्होंने स्वयं सहायता समूहों को मजबूत करने के लिए एक लाख से अधिक एसएचजी सदस्यों को बीज के लिए आर्थिक सहायता का भी वितरण किया। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने श्रीलंका के त्रिंकोमाली में State Bank of India SBI की शाखा का उद्घाटन किया है। विश्व जेलफिश दिवस तीन नवंबर को मनाया गया है। ये दक्षिणी गोलार्ध में वसंत ऋतु है और यह वर्ष का वह समय है जब जेलीफिश उत्तरी गोलार्ध के समुद्र तट की ओर पलायन करना शुरू कर देती है। गोवा में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में साठ स्वर्ण, उनचास रजत और तिरपन कांस्य सहित एक सौ बासठ पदकों के साथ महाराष्ट्र तालिका में शीर्ष पर बना हुआ है। अड़तीस स्वर्ण सहित छियासठ पदकों के साथ सेना दूसरे और इकतीस स्वर्ण सहित नवासी पदकों के साथ हरियाणा तीसरे स्थान पर है।